इतनी ठंड है, कोहरा ही कोहरा। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो ठंड बहुत है ना, और आज मैंने खाने में लिया है पनीर मेन्यू। बहुत ही अच्छी दिख रही है ना, ऑरेंज में वाइट वाइट। तो ये है पनीर schezwan fried rice. हाँ, बोल लिया एक बार में, नहीं तो सेजवान में ना अटक जाती हूँ मैं। और ये घर में बनाई हुई शाही पनीर, कितनी शाही दिख रही है, रॉयल एकदम। और पापड़। तो चलिए खाना शुरू करते हैं। बहुत ही गर्मा गर्म है, अभी जस्ट थोड़ी देर पहले ही बनाया है। थोड़ी देर पहले नहीं, मतलब वही गर्मा गर्म है, अभी एक घंटे के अंदर अंदर बनाई है। तो आप लोग कैसे हो? हाँ, आजकल मुझे कमेंट्स आ रहे हैं बहुत सारे, मैं बहुत खुश हूँ। Thank you so much मेरे बातों को रिस्पॉन्ड करने के लिए। तो चलिए खाना शुरू करते हैं। अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ Like और Share ज़रूर कीजिएगा, और अपने फूडी फ्रेंड्स के साथ तो ज़रूर से ज़रूर Share कीजिएगा। और अगर आप चैनल में नए हैं तो Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल दबाना मत भूलिएगा, तभी तो मेरी अपडेट्स आएगी वीडियोस की टाइम पे। <laughs> तो चलिए शुरू करते हैं। सारी चीज़ें घर पे बनाई हुई। यार ठंड तो कितनी है भाई, हैं, बहुत ठंड है। क्या हो जाएगा मेरी, पता ही नहीं लग रही है। हम्म, वाह, अच्छी बन गई यार। जल्दी जल्दी में बनाया है लेकिन अच्छी बनी है। जल्दी जल्दी में बनाया है इसलिए क्योंकि मैं गई थी मंगल बाज़ार। आज मंगलवार है और हमारे घर के पास ही लगती है मंगल बाज़ार। आपके वहाँ पे भी लगती होगी ना मंगलवारी बाज़ार ना, मैंने बहुत सुना है यहाँ पे। तो <clears throat> गई तो थी, पर काम कुछ नहीं हो पाई, मतलब सब्ज़ी वाली बाज़ार है तो सब्जियां लाने ही गई थी। इतनी ठंड है, कोहरा ही कोहरा, बाप रे। चली आई भाई वापस, इतनी ठंड। मैं जैकेट वैकेट सारी चीज़ें लगा के गई थी, टोपी फिर शॉल, फिर भी रहा नहीं गया, इतनी ठंड है। बहुत टेस्टी बनी है सच में, पनीर लाजवाब है यार। घर के पास एक पनीर भंडार है, कितनी अच्छी बनती, मतलब मिलती है पनीर वहाँ पे, मलाई पनीर। आपको लग रही है क्या कि मैं ज़्यादा ही बातें कर रही हूँ? यार बातें स्टार्ट करने लगती हूँ ना, रुकती नहीं है, कुछ ना कुछ बोलती ही रहो बस, तभी तो फैमिली वाली फीलिंग आती है ना। <clears throat> ये देख रहे हो आप लोग, देखिए कितनी सॉफ्ट सी पनीर है ना। मैंने पनीर खाए हैं बहुत, लेकिन इतनी सॉफ्ट, वाह मज़ा आ जाती है।
पूजा कुमारी ने मुझे मैसेज किया, <clears throat> मैसेज नहीं सॉरी Comment किया कि उनको फ़िश नहीं पसंद, फिर भी वो मेरी वीडियोस देख रही है फ़िश की, मतलब फ़िश खाने वाली। सो थैंक यू पूजा मेरे लिए इतना करने के लिए। बोल रही थी कि फ़िश देखना ही नहीं पसंद, फिर भी वॉच किया आपने वीडियोस मेरी, थैंक यू सो मच। मैं आपसे एक चीज़ पूछने वाली थी आप लोगों से, मुझे बताना कमेंट्स पे। एक पापड़ आती है जो कई फोल्ड्स होते हैं उसमें, पता नहीं उसको कहाँ मिलती है, बहुत अच्छी लगती है दिखने में और मेरा मन हो रहा है कि मैं वो खाऊं, मुझे पता ही नहीं कि नाम क्या है तो मैं ढूंढने कैसे जाऊं। तो वो मुझे बताना कि उसको पापड़ को क्या बोलते, मतलब कैसे बोलूँ मैं, जैसे रुमाल फोल्ड करते हैं ना वैसी वाली दिखने के लिए, मतलब फ्राई करने के बाद वैसी दिखती है, शायद उसी फॉर्म में आती होगी या फॉर्म मतलब फोल्ड कर लेते हैं, ये मुझे नहीं पता। बहुत अच्छी लगती है यार वो पापड़ देखने में तो। हम्म, कल न्यूज़ आई थी यार, यूपी में शायद 25 या 30 जनों की डेथ हुई है सिर्फ हार्ट अटैक की वजह से। यार बहुत डर लग गई मुझे न्यूज़ देख के। ठंडी के मारे शायद, या फिर खाने के से भी हो सकती है।
लेकिन ठंडी वाली फैक्टर ज़्यादा हो सकती है। ठंड इतनी पड़ी रही है। पच्चीस लोगों की जान जाना हार्ट अटैक से थोड़ा कंसिडर करने वाली बात हो जाती है ना। मैं तो डर गई। आजकल लड़कियों की भी हार्ट अटैक आने लगी है। मेरे हिसाब से लड़कियों की मतलब खाने की वजह से ही हुई होंगी। हार्ट अटैक ऐसी चीज़ है ना, क्या बताऊँ, टाइम ही नहीं मिलता है। बाहर का खाना जो तेल इस्तेमाल करते हैं, टेस्ट ज़्यादा मैटर नहीं करती यार, मतलब सावधानी ज़्यादा मैटर करती है मेरे हिसाब से। और खाना है तो घर की चीज़ ज़्यादा प्रेफरेबल होनी चाहिए। आलस तो देखो ठंडी में सबको आती है, लेकिन बाहर का खाना तभी तो दुकानदार अपने तभी तो दुकानदार जो है वो देखना मतलब एकदम ही पता नहीं कौन सा मसाला। कल भी मैं चटनी लाई थी समोसे वाली, उसमें से मतलब दिखने में तो अच्छी थी नहीं, खैर वो अलग बात है, लेकिन थोड़ी स्मेल अच्छी नहीं आ रही थी। तो ये लोग ना ख़राब चीज़ें ही देते हैं, उनको क्या फ़र्क पड़ता है किसी की हेल्थ ख़राब हो रही है, तभी वो थोड़ी अपनी खुद की मतलब समोसे समोसे वाला थोड़ा अपना जो बेचने वाला समोसा थोड़ी खाता है, उनको क्या मतलब, खाओ अपना मरो, ऐसी वाली चीज़ है। तो सावधान रहिएगा। वीडियो देख के कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट्स में बताइएगा। और सॉरी जिन लोग को मैंने डिसअपॉइंट किया कि खाने में खाने के टाइम पे बात करना, यार मेरी बात करने की ना मैं ऐसी हूँ पता नहीं, बात करने लग जाती हूँ तो बात करना ही है अब तो। तो सॉरी, माफ़ कीजिएगा अगर आप मेरे वीडियोस देख के डिसअपॉइंट हो रहे हैं। कोशिश करूँगी कि ज़्यादा बातें ना करूँ, लेकिन बातें करने से ना कम्युनिकेशन अच्छी हो जाती है और फैमिली जैसी फीलिंग आती है। और आप लोग भी तभी कमेंट्स पे मुझे बहुत सारे रिस्पॉन्स आ रहे हैं, मुझे भी अच्छी लगती है। तो चलिए मिलते हैं आपको अगली वीडियो में। वीडियो को Like, Share और चैनल को Subscribe ज़रूर करना। बाय।